गाइस एक बार आपका फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ oppo का A17 मॉडल। बहुत ही ज्यादा अच्छा और काफी ज्यादा कम रेट में ये आपको मिल जाएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ oppo A17 की ये डमी जो है ये बहुत ही ज्यादा अच्छी गाइस दिखती है। आप देख सकते हैं इसमें अलग अलग कैमरे बनाए हैं, काफी बड़े कैमरे हैं और इसमें गाइस दो कलर आते हैं, ब्लैक और ऑरेंज कलर आता है। दोनों को आज हम यहाँ पे इस वीडियो में Unboxing करने वाले हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं दोनों फोन हम Unboxing करेंगे और दोनों के आपको कलर दिखाएंगे और गाइस A17 का camera भी टेस्ट करेंगे, जिससे आपको नॉलेज हो जाएगी कि इसका camera कैसा है। तो गाइस इसमें एक और प्लस पॉइंट है, इसमें आपको वर्चुअल रैम मिल जाता है। जैसे चार जीबी इसका रैम है तो आप चार जीबी बढ़ा भी सकते हैं इसमें रैम। तो गाइस बहुत ही बढ़िया, यानी कि आप इसको चार जीबी बढ़ा के करेंगे तो ये आठ जीबी और सिक्सटी फोर जीबी तक वेरिएंट हो जाएगा। 50 मेगापिक्सल का इसका camera है, premium leather feel design guys बहुत ही ज़्यादा बढ़िया और अच्छा है। कम रेट में आपको मिल जाएगा। अगर इस दिवाली पे अगर oppo का फोन खरीदना चाहते हैं तो जाके फटाफट से मार्केट में जाएं और A17 मॉडल आप खरीदें और दिवाली का साथ में गिफ्ट भी पाएं। तो चलिए गाइस, अगर चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे इस तरह की वीडियोस लेके आता रहता हूँ। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। मेरा नाम अंकित और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ATR Mobiles। तो गाइस oppo A17 के दोनों कलर हम लेके आ चुके हैं। आप देख सकते हैं four G B, sixty four G B दोनों वेरिएंट है और गाइस दोनों अलग अलग कलर हैं। आप ये भी देख सकते हैं, ये मिडनाइट ब्लैक है और ये सनलाइट ऑरेंज कलर। दोनों को आज हम Unboxing करके एक साथ आपको दोनों को कंपेयर करके कलर दिखाने वाले हैं। तो अगर चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना गाइस। मैं यहाँ पे इस तरह की वीडियोस लेके आता रहता हूँ। तो चलिए गाइस मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं प्रीमियम लेदर फील डिजाइन है। तो गाइस मैं आपको सबसे पहले खोलने से पहले आपको एक डमी दिखा देता हूँ। गाइस ये देखिए डमी मैं लेके आ चुका हूँ, ये है ऑरेंज कलर में डमी। तो गाइस ये अगर ऑरेंज कलर को हम ओपन करते हैं तो ये कुछ इस तरह का दिखेगा। तो गाइस इस तरह की लुक दिखती है और काफी ज्यादा अच्छा और काफी ज्यादा अट्रैक्टिव है। और उससे भी बढ़िया गाइस इसका 50 मेगापिक्सल का एआई camera आपको मिल जाता है। वर्चुअल रैम एक्सटेंडेड है, चार जीबी तक आप रैम भी इसमें बढ़ा सकते हो। तो गाइस चलिए फटाफट से अब आपका टाइम भी हम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो चलिए मैं दोनों को आपको फटाफट से Unboxing करके दिखा देता हूँ। उसके बाद गाइस फिर हम camera टेस्ट करेंगे। फिर आप गाइस जाके फटाफट से मार्केट में जाके और दिवाली के ऑफर काफ़ी ज़्यादा लगे हैं तो आप जाके वहाँ से परचेज कर लेना। तो गाइस चलिए सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं मिडनाइट ब्लैक कलर। तो गाइस ऑरेंज की आप डमीज भी देख ही चुके हैं, हम उसको Unboxing भी करके दिखाएंगे। तो हम सबसे पहले अब मिडनाइट ब्लैक को Unboxing करके आपको फटाफट से दिखा देते हैं। तो चलिए गाइस, तो गाइज आप देख सकते हैं मैंने इसको कटिंग कर दिया और अभी इसको हम Unboxing करके आपको दिखा देंगे फटाफट से कि ब्लैक कलर कैसा दिखता है। तो गाइज आपने देखा होगा तकरीबन आपको ऑरेंज कलर में यूट्यूब पे ज़्यादा वीडियो मिलेंगी और ब्लैक कलर में बहुत कम वीडियो मिलेंगी। तो गाइज देख सकते हैं ये रॉयल ब्लू कलर में गाइज आता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा और अट्रैक्टिव कलर है गाइज देख सकते हैं। ये है इसकी first look midnight black colour में आप देख सकते हैं oppo A17 का जो कलर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो गाइज़ अगर आप इन दोनों को ख़रीदेंगे, दोनों में से जो भी आप कलर आपको पसंद आता है तो वो आप जाके मार्केट में फटाफट से ख़रीद लें। ये दोनों है ए सेवनटीन मॉडल और इसका अब हम दूसरे को भी Unboxing करके आपको दिखा देते हैं कि वो भी कैसा दिखता है। तो चलिए गाइस फटाफट से हम इसको यहाँ पे रख देते हैं। उसके बाद हम दूसरा भी कलर आपने तो गाइस देख ही लिया ये कैसा कलर, फिर भी हम इसको Unboxing करके आपको दूसरा फटाफट से दिखा देते हैं। तो गाइज़ ये देख सकते हैं आप ऑरेंज कलर की जो लुक है ना वो बहुत ही ज़्यादा प्यारी है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव कलर है और आप देखें दोनों को अगर आप मार्केट में जाएंगे लेने तो कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा कलर लें गाइस, ऑरेंज लें कि मिडनाइट ब्लैक लें। तो बहुत ही अच्छे कलर हैं दोनों के, आप जाके फटाफट से मार्केट में लें A17 मॉडल। और एक बार हम इसको पूरे डिटेल में जान लेते हैं कि इसका कैमरा कैसा है। तो गाइस इसको हम यहाँ रख देते हैं। उसके बाद हम आपको ब्लैक कलर की जो है लुक दिखाते हैं, इसको फटाफट से ऑन करके दिखाते हैं। दोनों का कैमरा एक ही जैसा होगा। तो गाइस हम इसको ऑन करके आपको दिखा देते हैं कि इसका कैमरा कैसा दिखता है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं, तब तक हम देख लेते हैं साइड से। आप देखें इसका यहाँ पे फिंगरप्रिंट मिल जाता है, यहाँ पे वॉल्यूम ट्रैकर मिल जाता है अप और डाउन के लिए। और देख सकते हैं कैमरे थोड़े थोड़े आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ से आप कैमरे देख सकते हैं थोड़े थोड़े बाहर आए हैं, काफ़ी ज़्यादा जैसे अट्रैक्टिव लुक भी लग रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में अगर आप ज़्यादातर जो लगती है केबल वही आपको भी एट केबल साथ में इसके मिल जाती है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके जो स्पीकर आउटपुट स्पीकर हैं और काफ़ी ज़्यादा अच्छी अट्रैक्टिव लुक दिखती है। तो गाइज़ आप देख सकते हैं साइड से जो क्रोम है वो एप्पल फिनिशिंग जैसी आपको क्रोम मिल जाती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे और अट्रैक्टिव कलर है। तो गाइज़ 3.5 mm का जैक और साइड में माइक, तो ये अब ऑन हो रहा है। उसके बाद हम गाइज़ इसका एक फटाफट से आपको एक नज़रिया कैमरे का भी दिखा देंगे कि कैमरा कैसा दिखता है, क्योंकि अगर आप फ़ोन लेने गए तो सबसे जो प्रेफरेंस होती है वो कैमरे की ज़्यादातर होती है कि कैमरा बहुत ही ज़्यादा अच्छा होना चाहिए। तो चलिए ये ऑन हो चुका है, मैं आपको कैमरा दिखा देता हूँ। फिफ्टी मेगापिक्सल का ए सेवनटीन का कैमरा है। तो फटाफट से हम इसको सेटअप करके आपको कैमरा दिखाएंगे। उसके बाद फिर इसको कंपेयर करेंगे, फ़ोटो क्लिक करके देखेंगे कि इसका कैमरा कैसा दिखता है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं सेटअप हो चुका है और सिस्टम ऑन चुका है। उसके बाद अब हम फटाफट से आपको कैमरे की क्लैरिटी दिखा देते हैं कि कैमरा कैसा दिखता है। तो गाइस चलिए, अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस चलिए मैं आपको ए सेवनटीन का हूँ कैमरा कैसा दिखता है। तो अगर आपको कैमरा अच्छा लगता है तो गाइस आप फटाफट से जाके परचेज कर लेगा। इस लुक वाइज तो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है।
ये आपको साढ़े बारह हज़ार की रेंज में किसी भी शॉप से मिल जाएगा। और अगर ऑफर दिवाली के आसपास लेते हैं तो आपको इसके साथ गिफ्ट वगैरह अगर कुछ भी आप साथ में इसको डिमांड करेंगे शॉपकीपर से तो ज़रूर मिल जाएगा। तो गाइज़ ऑनलाइन से परचेज़ करने से अच्छा आप किसी भी जाके स्टोर में, किसी भी शॉप में ऑफलाइन जाके खरीदे, ताकि आपको गिफ्ट भी मिल जाएगा। कल को आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो गाइज़ वहाँ पर जाके आप कंप्लेन भी ईजिली कर सकते हैं। तो ऑनलाइन बिल्कुल भी मत खरीदें इसको, ऑफलाइन जाके ख़रीद लें और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, प्लस आपको साथ में दिवाली का गिफ्ट मिल जाएगा। तो चलिए गाइज़ हम हम इसको कैमरा ऑन करके आपको दिखा देते हैं कि कैमरा इसका कैसा दिखता है। तो उसके बाद गाइज़ आप डिसाइड कर सकेंगे आसानी से घर बैठ के ही कि ये आपको कैसा लगता है। तो गाइज़ देख सकते हैं, सबसे पहले लॉन्ग स्क्रीन करते हैं तो यहाँ से आप इसको फुल स्क्रीन कर लें, देख सकते हैं। तो गाइज़ ये मैं आप फुल स्क्रीन कर चुका हूँ। इसके बाद अब हम कैमरे की क्वालिटी टेस्ट करते हैं कि कैमरा कैसा है। तो गाइज़ सबसे पहले तो कैमरा गाइज़ आप बारह साढ़े बारह हज़ार की रेंज में अगर आप फ़ोन लेते हैं तो आप तकरीबन कोई भी रेडमी, रियलमी कोई भी अगर आप ब्रांड लेंगे तो गाइज़ आपको ऐसा ही कैमरा मिलने वाला है, क्योंकि इसी तरह के कैमरे ज़्यादातर आपको मिलते हैं। oppo के जो कैमरे होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा और अच्छे होते हैं। तो गाइज़ आप देख सकते हैं फ़ोन के ही ऊपर कैप्चर करके दिखा देता हूँ कि कैसा दिखता है। ये देख सकते हैं फ़ोन के साथ आपको फ़ोन कैप्चर करके दिखा देते हैं कैसा दिखता है। और गाइज़ कैमरा बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी नहीं है और बहुत ज़्यादा बुरा भी नहीं है। तो गाइज़ अगर आप इसको साढ़े बारह हज़ार की रेंज में अगर इसके परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि एक तो इसकी लुक भी अच्छी है और कैमरा क्वालिटी भी गाइज़ तकरीबन अच्छी है और रिफ़्रेश रेट भी आप देख सकते हैं। तो गाइज़ चलिए मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ। इसका वर्चुअल रैम आपने जैसे चार जी बी रैम है तो आपने चार जी बी रैम कैसे बढ़ाना है, आपने सेटिंग में चले जाना है सिंपली, वहाँ पे आपने जाके सीधा जाना है डिवाइस अबाउट डिवाइस में। तो जैसे ही आप अबाउट डिवाइस में जाएंगे तो आप देख सकते हैं रैम चार जी बी इसका फ़ोन का अपना रैम है और यहाँ पे अभी एक जी बी देख सकते हैं आप एक जी बी तक बढ़ा के रखा है। आप इसको एक जी बी तक बढ़ा सकते हैं, दो जी बी तक बढ़ा सकते हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं दो जी बी तक बढ़ा सकते हैं और चार जी बी तक बढ़ा सकते हैं। जैसे ही गाइज़ आप इसको चार जी बी तक कर देंगे उसके बाद आपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। जैसे ही आप और गाइज़ अब इस फ़ोन को आप आसानी से रीस्टार्ट भी नहीं कर सकेंगे। तो आपने कैसे इसको रीस्टार्ट करना है, आपने जो पावर ऑफ ऑन का बटन है इसको वॉल्यूम अप का बटन दोनों को एक साथ अगर आप प्रेस करेंगे तो आपको ऑप्शन आ जाएगा रीस्टार्ट का। तो गाइज़ यहाँ से हम रीस्टार्ट जैसे ही करेंगे तो वहाँ पे आपको दिखाई देगा कि इसका चार जी बी प्लस चार जी बी, जैसा कि मैंने आपको दिखाया पहले four G B plus one G B था और अब आपको वहाँ दिखेगा four G B plus four G B. तो गाइस चार जी बी इसका वर्चुअल रैम बढ़ चुका है। अब हमने इसको रीस्टार्ट कर लिया है और आप देख सकते हैं गाइस, आप ये मत समझिएगा ये जो गोल है यही ये कैमरे हैं इतने बड़े बड़े। तो गाइस इसके अंदर आप देख सकते हैं छोटे छोटे कैमरे हैं। ये जो ऊपर का कैमरा है मेन कैमरा है वो देख सकते हैं आप, उसके बीच में एक कैमरा है छोटा और नीचे ये आप देख सकते हैं माइक्रो लेंस है ये, जिससे आप अगर ब्लर करते हैं, सिनेमैटिक कोई फ़ोटो क्लिक करते हैं तो आप बैकग्राउंड ब्लर करने के लिए ये लेंस जो है वो काम आती है। तो गाइज़ ये दो कैमरे हैं इसके और 50 मेगापिक्सल का सेटअप है। तो गाइज़ जैसे ये ऑन होता है तो फिर आप देख सकते हैं, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि इसका रैम जो है वो four G B plus four G B हो जाएगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आप कैसे इसको वर्चुअल रैम बढ़ा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, ये देखिए ये ऑन हो चुका है। इसके बाद हम अब सीधा जाएंगे सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद अबाउट डिवाइस में जाएंगे तो वहाँ से आपको पता चलेगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, देख सकते हैं अबाउट डिवाइस में जैसे ही जाएंगे तो आप देख सकते हैं गाइज़ यहाँ पे four G B plus four G B हो चुका है, यानी कि ये हो चुका है आठ जी बी तक। तो गाइज़ आप देख सकते हैं इसका जो प्रोसेसर है हेलियो जी थर्टी फाइव का ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। प्रोसेसर थोड़ा कम है गाइज़, लेकिन गाइज़ oppo के फ़ोन है काफ़ी ज़्यादा इनकी लाइफ होती है, बहुत ही टाइम तक ये चलते हैं। इनकी सिक्स सेवन टेन ईयर तक अगर संभाल के रखेंगे तो ये चलते हैं। इनकी लाइफ, अगर लाइफ के लिए अगर आपको फ़ोन चाहिए तो oppo का ज़रूर ले लें और बहुत अच्छे गेम। अगर आप गेमिंग के लिए गाइज़ इसको ख़रीदना चाहेंगे, गेमिंग बहुत ज़्यादा अच्छी चलेगी। तो गाइज़ इसमें गेमिंग बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं चलने वाली है क्योंकि इसका processor G Helio G thirty five processor है और ये आपको प्रोसेसर आठ हज़ार की रेंज में भी मिल जाते हैं और सेवन थाउजेंड की रेंज में भी मिल जाएंगे। बाकी गाइस इसकी जो क्वालिटी होती है वो रियल क्वालिटी होती है। oppo में पिक्सल रियल पिक्सल आते हैं और काफ़ी अच्छी क्वालिटी आती है, कैमरे की क्वालिटी। और आप देख सकते हैं बैक जो बॉडी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, जिससे आपको देखने में और आपके जो पैसे होंगे वो वसूल हो जाएंगे। तो गाइज़ ये है oppo का A seventeen model midnight black colour और ये है ऑरेंज कलर। दोनों को आप देख सकते हैं। अगर आप दोनों को जो भी आपको कलर अट्रैक्ट लगता है, जो भी आपको कलर पसंद आता है तो आप फटाफट से जाके ले लें। दोनों के एक जैसी स्पेसिफिकेशन है और एक जैसी ही लुक दिखती है। तो गाइज़ ये हैं oppo के मॉडल, दोनों कलर आपको यही को दोनों कलर आते हैं इसमें। और अगर आपको गाइज़ ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मैं यहाँ पे इस तरह की वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ, काफ़ी ज़्यादा लेटेस्ट प्रोडक्ट्स की यहाँ पे मैं Unboxing करूँगा, पूरी फुल review फुल डिटेल में हम लोग देखते हैं और काफ़ी ज़्यादा पास से मैं आपको प्रोडक्ट को दिखा देता हूँ, जिससे आप प्रॉपर फील कर सकेंगे उसको कि कैसा है। तो गाइज़ मैं आपको ये दिखा देता हूँ, बैक जो इसका बैक बॉडी है वो देख सकते हैं, लेदर फील डिज़ाइन है और बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है। तो गाइज़ अगर आपको यहाँ पे कहीं फिंगरप्रिंट नहीं दिख रहा तो आप ये मत समझना कि फिंगरप्रिंट नहीं है, इसका साइड फिंगरप्रिंट सेंसर है। यहाँ से अगर आप इसको ऐसे पकड़ते हैं तो थंब से आप इसको अनलॉक कर सकते हैं। तो गाइज़ ये है oppo का A17 और गाइज़ जाके फटाफट से मार्केट से आप ले लें, बहुत ही ज़्यादा प्यारा है और काफ़ी लाइट वेट में है गाइज़ ये। ठीक है, अगर आप लाइट वेट फ़ोन चलाना चाहते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा रियलमी के बहुत बड़े बड़े फ़ोन आते हैं और सैम इसके आते हैं और रियलमी और रेडमी में काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े और हैवी होते हैं गाइज़, तो आपको कैरी करने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है और अगर आप लाइट वेट में फ़ोन पसंद करते हैं oppo का A17 ज़रूर जाके ले लें। तो गाइस चलिए अब मुझे आगे दीजिए। जय हिंद, जय भारत।